Hello everyone and welcome in my YouTube channel Narendra classes. आज के इस वीडियो में हम सभी जानेंगे हाल ही में एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जितने भी सारे साथी आर्मी की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए बेहद ही शानदार खुशखबरी है। तो army recruitment rally at Chaudhary Charan Singh stadium, यानी आर्मी की जो रैली है एक, वो होने वाली है चौधरी चरण सिंह स्टेडियम में। अब बात करते हैं ये कहाँ कहाँ पर होगी, तो ये होगी सहारनपुर, शामली, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, अमरोहा, रामपुर, मुरादाबाद, बुलंदशहर, गौतम बुद्ध नगर, बागपत, गाज़ियाबाद, मेरठ और हापुड़, उत्तर प्रदेश में। ये 12 मई से 31 मई तक होगी। कहाँ पर? चौधरी चरण सिंह स्टेडियम में। अब बात करते हैं मुजफ्फरनगर यूपी। अब ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं तो इसमें ज़रूरी क्या होगा, ये 13 मार्च 2021 से 26 अप्रैल 2021 तक आपका रजिस्ट्रेशन होगा ऑनलाइन, यानी आज से आपके पास 20 या 21 दिन का टाइम है। अगर आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट में दिक्कत है तो आप सही करा सकते हैं। अब बात करते हैं एडमिट कार्ड की, तो एडमिट कार्ड जो है आपका वो आपके ईमेल पर 27 अप्रैल को आ जाएगा। तो आप सभी को एडमिट कार्ड के साथ टाइम पर पहुंचना रहेगा, जहां का प्लेस आपके आपको दिया गया जाएगा। अब बात करते हैं कैटेगरी वाइज पोस्ट के नामों की, एज की और किस किस के बीच में एज आपकी होनी चाहिए और मिनिमम फिजिकल क्वालिटी की। अब बात करेंगे एजुकेशनल qualification की, तो बात करते हैं जो आपका name of the post first है, ये है सोल्जर जनरल ड्यूटी। तो इसमें होना चाहिए साढ़े सत्रह से इक्कीस साल, ये आपका दिया हुआ है, गिवन है। अब बात करेंगे तो ये किसके बीच में आना चाहिए, एक अक्टूबर 2000 से एक अप्रैल 2004 के बीच में। हाइट आपकी एक सत्तर होनी चाहिए, वेट भी दिया है, चेस्ट भी दिया है, आप देख लेंगे। अब बात करेंगे qualification की, तो ये कक्षा दस पास होना चाहिए और कम से कम पैंतालीस परसेंट मार्क्स से तैंतीस परसेंट सभी सब्जेक्टों में पाना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, अब नेक्स्ट है आपका सोल्जर टेक्निकल, तो इसमें क्या है, साढ़े सत्रह से तेईस साल के बीच में उम्र होनी चाहिए और ये होगी आपकी एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे से एक अप्रैल 2004 के बीच में। हाइट आपकी एक सत्तर सेंटीमीटर होनी चाहिए। अब बात करेंगे एजुकेशनल qualification की, तो कक्षा बारह पास होना चाहिए, साइंस, फिजिक्स और मैथ और इंग्लिश से कम से कम पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए और सभी सब्जेक्टों में कम से कम चालीस परसेंट मार्क्स पाने चाहिए। ओके फ्रेंड्स, आप बात करेंगे नेक्स्ट वैकेंसी की, तो नेक्स्ट है आपका soldier nursing assistant slash nursing assistant veterinary. आप बात करेंगे इसकी एज की, तो एज आपकी होनी चाहिए साढ़े सत्रह से तेईस साल और ये एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे से एक अप्रैल 2004 के बीच में होनी चाहिए। बात करेंगे हाइट की, तो एक सत्तर सेंटीमीटर होनी चाहिए। और बात करेंगे qualification की, तो कक्षा बारह पास होना चाहिए, साइंस, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश से कम से कम पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए और सभी में कम से कम चालीस परसेंट मार्क्स होने चाहिए। और या तो ये दिया है आरना, या तो कक्षा बारह पास होना चाहिए, विज्ञान, साइंस मतलब विज्ञान, फिजिक्स, भौतिक विज्ञान, केमिस्ट्री, रसायन विज्ञान और बॉटनी और जूलॉजी एंड इंग्लिश विद कम से कम पचास परसेंट मार्क्स से होना चाहिए और सभी सब्जेक्ट में चालीस परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अब नेक्स्ट वैकेंसी है आपकी soldier, clerk, store keeper, technical की। तो इसमें आपका साढ़े सत्रह से तेईस साल आपका एज होना चाहिए, जो एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे से एक अप्रैल दो हज़ार चार के बीच में काउंट होगा। अब बात करेंगे हाइट की, तो एक बासठ होनी चाहिए। और बात करेंगे आपकी मतलब एजुकेशनल qualification की, तो ये आपका होना चाहिए कक्षा बारह पास होना चाहिए, किसी भी मतलब कोई कुछ भी हो, आपका आर्ट हो, कॉमर्स हो, कम से कम साठ परसेंट मार्क्स होने चाहिए और मिनिमम पचास परसेंट इस सब्जेक्ट में पाना चाहिए। इंग्लिश और math, account book keeping in कक्षा बारह मैंडेटरी, ये बहुत ज़रूरी है। मतलब इंग्लिश और मैथ या तो अकाउंटेंट, इंग्लिश बहुत ज़रूरी है और मैथ या तो अकाउंटेंट होना चाहिए, ये ज़रूरी है। किसमें? कक्षा बारह में। अब बात करते हैं नेक्स्ट वैकेंसी आपकी सोल्जर ट्रेड्समैन ऑल आर्म्स कक्षा दस पास। तो ये सोल्जर ट्रेड्समैन की है, इसमें आपका साढ़े सत्रह से तेईस साल के बीच में होना चाहिए, ये आपका क्राइटेरिया है। एक सत्तर सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। अब बात करते हैं आपका qualification की, तो कक्षा दस पास होना चाहिए। Chief dresser, washerman and स्लेवर्ड। अब बात करेंगे इसमें केवल कक्षा दस पास होना चाहिए, कोई और कुछ भी ज़रूरी नहीं है, कोई भी हो, चाहे आर्ट हो चाहे मैथ हो, कम से कम तैंतीस परसेंट सभी सब्जेक्ट में पाना चाहिए। किसके लिए? सोल्जर ट्रेड्समैन के लिए। चलिए अब नेक्स्ट आप देखेंगे, नेक्स्ट वैकेंसी आपकी सोल्जर ट्रेड्समैन ऑल आर्म से ये कक्षा आठ पास भी चलेगा। इसमें साढ़े सत्रह से तेईस साल आपकी उम्र होनी चाहिए। ये आपका काउंट होगा एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानबे से एक अप्रैल दो हज़ार चार के बीच में। हाइट एक सत्तर सेंटीमीटर होनी चाहिए। अभी आप एजुकेशनल qualification देख सकते हैं, जैसे कि मैंने बताया कक्षा आठ पास होना चाहिए आपको, और कोई भी इसमें मतलब और कुछ भी नहीं है, कम से कम तैंतीस परसेंट सभी सब्जेक्ट में पाना चाहिए, इतना ज़रूरी है। ओके फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं education certificate issued by education boards, यानी किसी भी ये आपका मान्यता प्राप्त विद्यालय से ये सारे सर्टिफिकेट होने चाहिए। क्लास कैटेगरी, ये जो आपका स्पेशल भर्ती होती है किसके लिए? लद्दाख के लिए, गोरख बोथ नेपाल्स एंड इंडियंस के लिए। तो इन सभी के बारे में हम जान लेंगे। इन सब की हाइट है आपकी, अगर हम बात करें गोरखास की और नेपालियन की जो इंडिया में रह रहे हैं, तो इनकी होनी चाहिए एक सत्तावन सेंटीमीटर।
वेट आपका दिया है, चेस्ट आपका दिया है। अगर हम बात करें candidates from Andaman and Nicobar के लिए, तो इनकी जो हाइट होनी चाहिए आपका सेल्टर्स के लिए एक पैंसठ होनी चाहिए। और बात करें आपकी जो है लोकेश के लिए आपकी एक सौ पचपन होनी चाहिए। और बात करते हैं ट्रिबल्स एरियाज की तो एक बासठ होनी चाहिए। ओके फ्रेंड्स, चेस्ट और वेट आप देख सकते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं और सभी के बारे में। तो आपका सन्स सन्स ऑफ सर्विसमैन, तो इसके लिए आपकी हाइट होनी चाहिए, हाइट और वेट ये सब दिया हुआ है। चलिए अब नेक्स्ट आप सभी देख लेंगे। अगर आप स्पोर्टमैन हैं यानी एनसीसी हैं तो आप सभी के लिए क्या है, नंबर ऑफ मार्क्स जुड़ेंगे। अगर आप स्पोर्टमैन हैं तो आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, या आप एनसीसी किए हुए हैं तो सर्टिफिकेट होना चाहिए, जिससे आपके मार्क्स जो हैं वो सभी बढ़ेंगे, जैसा कि इसमें दिया हुआ है। जो आपकी रनिंग होगी वो 1600 मीटर की होगी, यानी 1.6 किलोमीटर रन हो, रन होगा। और आप सभी को इसमें कितने मार्क्स दिए जाएंगे, 60 मार्क्स दिए जाएंगे। ओके फ्रेंड्स, ये सब दिया हुआ है, आप सभी पढ़ सकते हैं इसको पॉज करके। मेडिकल टेस्ट भी आपका होगा। जो एडमिट कार्ड होगा उसमें जो फोटोग्राफ होना चाहिए वो अभी हाल ही का होना चाहिए। जो भी एडमिट कार्ड हो उसको छोटा बड़ा नहीं करिएगा, जैसे साइज में निकले वैसे ही आप सभी को लेके जाना है। एजुकेशनल qualification मैंने आप सभी को बता ही दिया है। जितने भी एजुकेशनल qualification जैसे हाई स्कूल का है या कक्षा बारह का है, आप सभी उसको लेकर के जाएंगे। और डोमिसाइल यानी आप सभी डोमिसाइल अपना लेके जाएंगे। कास्ट सर्टिफिकेट, जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, रिलीजन सर्टिफिकेट होना चाहिए, और आप सभी का होना चाहिए स्कूल करेक्टर सर्टिफिकेट। आप जहां से हाई स्कूल या इंटर किए होंगे करेक्टर सर्टिफिकेट वहां से ले लीजिएगा आप सभी। और करेक्टर सर्टिफिकेट एक ये है जो ये ग्राम सरपंच से बनवा लीजिएगा, जो पाँच रुपये का मिलता है, आप वहाँ से मोहर दस्तक करवाइएगा। अनमैरिड सर्टिफिकेट है आप सभी का, रिलेशनशिप सर्टिफिकेट है, ये सब वैसे ज़रूरी कुछ नहीं है, इसमें दिया हुआ है केवल। एनसीसी सर्टिफिकेट से आपको जैसा कि मैंने बताया आप सभी के मार्क्स जुड़ेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो अगर आप सभी के पास एनसीसी सर्टिफिकेट है या आप सभी स्पोर्ट कोटे के कैंडिडेट हैं तो आप सभी इसका लाभ उठा सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, आप सभी ने अभी तक आवेदन नहीं किया है तो आप सभी आवेदन कर दीजिए। ये आवेदन करेंगे आप W W dot join Indian army dot N I C dot in पर, इस पे जा कर के आप इस लिंक पर आप सभी अपना आवेदन कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं लास्ट डेट की। अगर आप सभी के एक ये भी बात बताना है, टैटू है तो आप उसके लिए एलिजिबल नहीं है, टैटू आपके पास नहीं होना चाहिए, यानी कहीं भी टैटू नहीं होना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, आप सभी बात कर लेते हैं जो आपकी लास्ट डेट होगी उसके बारे में। तो जो आपकी लास्ट डेट होने वाली है फ्रेंड्स, मैंने आप सभी को वीडियो के पहले ही बता दिया है लास्ट डेट आपकी क्या होगी। तो आप सभी जल्द से जल्द आवेदन कर दीजिए और इस भर्ती का लाभ उठाइए। Okay friends, thank you for watching me. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई भी वीडियो को लेकर आपको कोई भी डाउट है तो आप सभी हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Okay, thank you for watching.